आज हम बनाए हैं ढोकले, जिसको कि बनाना बहुत ही आसान है। तो यहाँ पे मैं चटनी की जगह ली हूँ सॉस। तो लीजिए आप सॉस के साथ ही आज ढोकले खाइए, फिर चटनी मैं किसी और दिन बनाऊँगी। तो प्लीज़ वीडियो को फुल देखा करिए और लाइक करने में बिल्कुल भी संकोच भी नहीं करिए और कंजूसी भी मत करिए। और ये तो छोटा सा वीडियो होता है तो प्लीज़ फुल देख लिया करिए। तो यहाँ पे हम लिए हैं बेसन। ढोकला बनाएंगे तो बेसन तो लेंगे ही। तो यहाँ पे मैं ली हूँ दो कटोरी बेसन और दो कटोरी बेसन डालने के बाद फिर हम डाल देंगे इसमें एक कटोरी सूजी, मतलब एक कटोरी से हल्का सा थोड़ी सा कम थी, कटोरी जैसे ही समझिए। और फिर हम डाल देंगे इसी में आधी कटोरी डालेंगे हम दही। दही डालना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। और दही ना हो तो फिर नींबू डाल दीजिए, लेकिन दही ज़्यादा अच्छा होता है। और फिर इसमें डाल दीजिए ऑयल। ऑयल तो दही से भी ज़्यादा <laughs> ज़रूरी है, मतलब जो जो चीज़ें पड़ती जा रही हैं ना सब ज़रूरी हैं। और फिर डालने के बाद हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये देखिए हम मिक्स कर लेंगे अच्छे से और फिर हम इसी में डाल देंगे थोड़ी सा पानी, क्योंकि पानी नहीं डालेंगे तो फिर घोल कैसे बनाएंगे, है ना। और फिर डालने के बाद इसको अच्छे से या तो विस्क की सहायता से या कि फिर स्पून से अच्छे से आप इसको मिक्स कर लीजिए। और फिर यहाँ पे डाल डाल देंगे हम हल्दी कलर के लिए, इससे कलर बहुत अच्छा आएगा, येलो येलो सा आएगा ना। <laughs> तो ये भी डालना ज़रूरी है। यहाँ पे हम लिए हैं पानी, तो ये बॉईल करने के लिए लिए हैं, तो उसी में हम डाल देंगे जाली। तो जब ये उबलने लगेगा फिर हम अपना बैटर एक कंटेनर में डाल के इसमें रखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे हमारे बैटर को रखे हुए कम से कम 20-25 मिनट हो गए थे। तो इसमें मैं डाल दी हूँ नमक, और नमक डालने के बाद हम इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे, क्योंकि <laughs> बिना नमक के तो अच्छा लगेगा नहीं ना। और ये देखिए कितने अच्छे से फूल भी गया है। तो जब लास्ट का मतलब डालने वाले होंगे ना, उसी टाइम पे हम डालेंगे इनो। तो इससे क्या होता है, इनो डालने से कि ये बहुत अच्छा फ्लफी बनता है। और जिस भी कंटेनर में आपको डाल के बनाना है तो उसको पहले आप ऑयल से ग्रीस कर लीजिए, इससे क्या होता है कि ये चिपकेगा नहीं, ठीक है। तो अब हम इसमें डाल देंगे इनो, और इनो डाल के फिर हम इसमें थोड़ी सा डालेंगे पानी, बिल्कुल थोड़ी सा ही डालना है, थोड़ा सा ही पानी डाल के जिसमें कि ये ना अच्छे से <laughs> झाग आ जाए। और फिर हम डालने के बाद इसको बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे, जिसमें कि ये पूरा पूरे बैटर में अच्छे से मिल जाए। नहीं तो अच्छे से मिक्स नहीं करेंगे ना तो इसके जो मतलब कहीं मिल पाएगा कहीं नहीं, नहीं मिल पाएगा, इसलिए। और फिर बाद में ये कंटेनर में हम इसको डाल देंगे।
और उस तरफ़ हमारा पानी भी गर्म हो रहा है तो इसको डालने के बाद पूरा डाल दीजिए और फिर बाद में मतलब थोड़ी सा खाली रखिए, फुल नहीं भरिएगा, ठीक है। तो अब हम इसको थोड़ी सा टैप कर देंगे और फिर ये कढ़ाई में ये देखो पानी बॉईल हो रहा है तो अब हम इसमें आराम से रख देंगे। और इसको रखने के बाद एक प्लेट से इसको अच्छे से कवर कर देंगे कि इसमें कि इसकी स्टीम ना निकले, ठीक है। तो ऐसे करना ज़रूरी होता है, तभी आपके अच्छे बनेंगे। और 20 मिनट के बाद फिर मैं इसको चेक की थी और जब तक 20 मिनट नहीं हुआ था तब तक मैंने देखा नहीं था और 20 मिनट के बाद चेक की तो ये देखिए आप, ये देखिए बहुत अच्छे से फूल गया है, फ्लफ़ी बना होगा एकदम, क्योंकि बीच बीच में ना ये जाली भी दिख रही है, ये देखो ये बहुत अच्छा बना होगा, मतलब <laughs> बना ही है। तो हम एक नाइफ़ की सहायता से देख लेंगे तो इसमें देखो ये बिल्कुल कुछ भी नहीं आया है। मतलब ये चेक करने का एक तरीका होता है, या तो टूथपिक से या नाइफ़ से आप देख लो। तो ये साफ़ है, मतलब ये अच्छा बना है। फिर इसको निकाल लेंगे और ठंडा करने के बाद ही हम इसको मतलब पलटेंगे, निकालेंगे। तो अब हम क्या करेंगे कि नाइफ़ की सहायता से ना ऐसे चारों तरफ से हम चला लेंगे, तो इससे क्या होगा कि ये साइड से खुल जाए, <laughs> निकालने में आसानी होगी। फिर हम क्या करेंगे कि एक प्लेट लेंगे और प्लेट में इसको ऐसे रख के और पलटा लेंगे, थोड़ी सा पीछे से ऐसे टैप कर देंगे तो ये निकल जाएगा, बहुत आसानी से निकल जाता है। तो ये देखिए हम इसको निकाल लिए हैं और ये बहुत ही सॉफ्ट और बहुत ही जालीदार बना है। तो अब हम क्या करेंगे कि इसको हम कट कर लेंगे, मतलब आप अपने मन चाहे शेप में इसको कट कर लीजिए, जैसे भी <laughs> आपको कट करना है, छोटे बड़े जैसे भी। तो यहाँ पे मैं कट कर ली हूँ, ये देखिए कितना सॉफ्ट बना है, इसकी जालियाँ देखिए। तो अब हम इसमें तड़का लगाएंगे, उसके लिए मैं ऑयल गर्म होने के लिए रख दी थी और फिर उसमें डाल दी हूँ राई के दाने और डाल दी हूँ कढ़ी पत्ते, और मिर्च डालना बहुत ज़रूरी है। फिर ये सब चीज़ डालने के बाद आप इसमें डाल दीजिए थोड़ी सा मिर्च, आ, मतलब लाल मिर्च पाउडर, और फिर लाल मिर्च डालने के बाद इसको अच्छे से हिला दीजिए, जिसमें क्या होगा कि ये चारों तरफ से अच्छे से जो ऑयल है ना वो अच्छे से लग जाएगा। और फिर आप डाल दीजिए ढोकले, और ढोकले डालने के बाद फिर हम इसको अच्छे से क्या कर लेंगे कि टॉस कर लेंगे। तो ये देखिए हमारे ढोकले बनके तैयार हो गए हैं। तो please like share and subscribe करिए और वीडियो फुल तो देख ही लिए होंगे। तो धन्यवाद आपका।